इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके इंस्टाग्राम पे Messages आपको नहीं दिख रहे हैं, किसी ने आपको मैसेज किया बट आपको वो Messages नज़र नहीं आ रहे हैं, हो सकता है आपने जनरल और Primary का ऑप्शन मैसेज के लिए इनेबल किया होगा बट आपको Messages फिर भी नज़र नहीं आ रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही करें। वीडियो ध्यान से देखते रहिए। तो अगर आपको Messages show नहीं हो रहे हैं तो मेरी बात यहाँ पर ध्यान से सुनिए। सबसे पहले आप इंस्टाग्राम पे यहाँ पर जो जनरल और Primary का ऑप्शन आता है आपके मैसेज के ऑप्शन में, उसे इनेबल कर लें। तो कैसे इनेबल करें यहाँ पर ध्यान से देखिए। सबसे पहले आप प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करें यहाँ पर और थ्री लाइंस पे क्लिक कर लें। Settings पे आप चले जाएं और यहाँ आपको अकाउंट का ऑप्शन दिखाई देगा, इसे क्लिक करें और नीचे की तरफ आके इसे स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट पे क्लिक कर दें और यहाँ पर कंटिन्यू कर दें। कंटिन्यू करते जाएं। यहाँ पर आप अपनी मर्जी से कुछ भी चुन सकते हैं। थोड़ा सा ये टाइम लेगा। तो मेरी बात ध्यान से सुनिए, ये मैं इसलिए करवा रहा हूँ क्योंकि, अ, Primary करने के बाद, Primary और General करने के बाद आपके Messages बहुत आसानी से दिखने लगते हैं, एक कैटेगरी में डिवाइड हो जाते हैं। तो ये स्क्रीन आएगी आपको, तो बिजनेस या क्रिएटर आप चुन लें, तो मैं क्रिएटर ही चुनूंगा और नेक्स्ट कर देता हूं यहां से। यहां पर आप अभी not now पे क्लिक करें, ठीक है, स्किप कर दें। इसके बाद यहां पर होम के बटन पर आएं और मैसेज पे क्लिक करें। तो देखिए यहां पर जनरल और Primary दो कैटेगरी सेलेक्ट हो गई है, ठीक है। तो यहां पर आपको Primary General जो दिख रहे हैं, यहां से आपको बैक करना है। अब आपको यहां पर वापस से प्रोफाइल के ऑप्शन पे आना है और यहां थ्री लाइंस पे क्लिक करना है। इसके बाद सेटिंग के ऑप्शन पर जाएं और यहां पर आप एक ऑप्शन आप देखेंगे नोटिफिकेशंस का, इसे ओपन करें और अब यहां पर आप एक ऑप्शन देखेंगे Messages का, तो इस पे क्लिक करें। तो यहां पर जैसा मैं कर रहा हूं वैसा आप ऑन करते जाइए। मैसेज रिक्वेस्ट हो सकता है आपका ऑफ हो, तो इसे आप ऑन रखें, ठीक है। ग्रुप रिक्वेस्ट ये भी ऑन रखें और Messages ये ऑफ होगा तो आप इसे यहां पर इसे सेलेक्ट कर लें, From Primary and General, इस पे सेलेक्ट कर लें, ठीक है।
और अब यहाँ से आप बैक आ जाएं। अब यहाँ पे दूसरा, दूसरा स्टेप क्या करना है, आपको यहाँ से बाहर निकलना है। अब यहाँ पर आपको प्राइवेसी का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पे क्लिक करें। यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आना है। आप यहाँ पर देख पाएंगे Messages का ऑप्शन, इस पे क्लिक करें। तो, तो यहाँ पर ये थोड़ा सा, आ, डिटेल में होने वाला था, लेकिन आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए जैसा जैसा मैं करूं आप वैसा वैसा करते जाइए, ठीक है। तो सबसे पहले योर फॉलोअर्स ऑन इंस्टाग्राम, इस पे क्लिक करें और मैसेज रिक्वेस्ट इनेबल कर दें। इसके बाद फेसबुक फ्रेंड और पीपल यू चैटेड, इस पे क्लिक करें और इसे जनरल पे क्लिक कर दें, ठीक है। फेसबुक ऑफ फ्रेंड ऑन, तो इसे भी आप मैसेज रिक्वेस्ट अलाउ कर दें। People with your phone number message request allow कर दें। अदर पीपल, इस पे क्लिक करें, इसे भी मैसेज रिक्वेस्ट अलाउ कर दें। जैसा जैसा मैं करते जा रहा हूं अदर इंस्टाग्राम, इसे भी आप अलाउ कर दें, ठीक है। बस आपने ये कर लिया और अब आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन एक बात ध्यान दें, बहुत से लोगों, लोगों को एक चीज नहीं पता होता है। यहां पर देखिए मैसेज के ऑप्शन पे आए, रिक्वेस्ट का सबको पता होगा। देखिए यहां पर रिक्वेस्ट पे क्लिक करता हूं तो कितनी मुझे रिक्वेस्ट आई है, यहां पर पहले मैसेज शो होता है। इस पे क्लिक करके आपको यहां पर एक्सेप्ट करना होता है। फिर आप Primary और General कहां पर डालना चाहते हैं डाल देते हैं। देखिए इसका नाम है आबिद, इसे मैं Primary पे डाल देता हूं। अब यहां से बैक करूंगा, बाहर आऊंगा तो Primary में ये आबिद वाली चैट आ गई है, ठीक है। अब बहुत से लोगों को एक और प्रॉब्लम आती है, रिक्वेस्ट में जाते हैं तो उन्हें यहां पर भी Messages नहीं नजर आते हैं। उनको क्या करना है, बिल्कुल नीचे जाना है तो उन्हें दिखेगा हिडन रिक्वेस्ट, इस पे क्लिक करना है। तो बहुत सी रिक्वेस्ट आपको यहां पर दिखाई देंगी। बेसिकली इंस्टाग्राम कोई ह्यूमन तो है नहीं, ये एक मशीन है, एक सॉफ्टवेयर है। तो उसे कभी-कभी ऐसा लगता है कि सामने वाला बंदा स्पैमर है, हैकर है, कुछ ऐसा है, तो वो हिडन रिक्वेस्ट में डाल देता है। अगर आपके दोस्त की रिक्वेस्ट यहां पर आती है, यहां पर मैसेज आते हैं, तो आप उस पर क्लिक करें और यहां पर एक्सेप्ट पे क्लिक कर दें और Primary या General जहां पर डालना है आप डाल दें। तो वो रिक्वेस्ट अब आपको यहां पर General में दिखाई दे जाएगी। देख सकते हैं। उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब जरूर कर दें।